मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, ये चैनल आपका है, आपके लिए है, आप ही इसका मूल कारण है। तभी तो आपसे कहता हूं कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ। तो चलिए, हम हाजिर हैं लेके आपके लिए स्पेशल सेगमेंट स्वप्न शास्त्र। और स्वप्न शास्त्र में आज हम बात करेंगे देवी लक्ष्मी की। और मैं अगर कहूं कि देवी लक्ष्मी सबसे इंपॉर्टेंट देवी हैं तो आप क्या कहेंगे? देखिए, मान लिया कि पैसा कमाने के लिए बुद्धि यानी कि सरस्वती की ज़रूरत है, लेकिन उद्देश्य क्या है? ज्ञान का उद्देश्य क्या होता है? कलयुग में ज्ञान का उद्देश्य जो है वो धनार्जन है। चलिए, अगर आपके पास बहुत पावर है, आपके पास में काली है, है ना, आप बाहुबली हैं, तो उद्देश्य क्या है? धनार्जन है। तो देखिए, ये जो संपूर्ण संसार है ना, ये लक्ष्मी पर चलता है, श्री पर चलता है, और हम इसके बारे में ज़्यादा जानेंगे। और हमारा जो विशेष टॉपिक है, सपने में देवी लक्ष्मी को देखना शुभ है या अशुभ, आइए इस बारे में जानते हैं। देखिए, ज़्यादातर हम सपने में वही दृश्य देखते हैं जिसके बारे में हम अधिकतम सोचते हैं। सपने अपने होते हैं, लेकिन कुछ सपने इनवॉलंटरी होते हैं, जिसे हम सोच नहीं पाते, देख नहीं पाते अपनी इच्छा से। लेकिन सपने हमें भविष्य का संकेत देते हैं। और कुछ सपने जीवन में बड़ा महत्व रखते हैं, जैसे कि जीवन में पैसा बहुत बड़ा महत्व रखता है। कहावत तो सुनी होगी आपने, पैसा खुदा नहीं है लेकिन खुदा से कुछ कम भी नहीं है। सच्चाई भी यही है, क्योंकि ये जो संपूर्ण संसार का जो चक्र है ये पैसे पर टिका है। स्कूल के लिए पैसा, बच्चे की फीस के लिए पैसा, रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए पैसा, कॉफ़ी पीने के लिए पैसा, गाड़ी चलाने के लिए पैसा, कहीं पहुंचने के लिए पैसा, है ना, तन ढकने के लिए पैसा, पेट भरने के लिए पैसा, दिमाग भरने के लिए पैसा, पढ़ाई के लिए भी पैसा लगता है, है ना, पानी पीने के लिए भी पैसा। बीस रुपए की बॉटल लेते हैं ना आजकल आप, यही बीस रुपए की बॉटल जो है किसी फाइव स्टार होटल में ढाई सौ रुपये की मिलती है। एक गरीब आदमी चाय पानी भी नहीं पी सकता होटल में। अगर एक पानी की बॉटल ले ले और एक चाय ले ले तो गरीब मजदूर की दहाड़ी से ज़्यादा का बिल है। पैसा इतना इंपॉर्टेंट है, है ना।
और मैं यूं कहूं कि जीवन में अगर ईश्वर के बाद सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज़ है तो वो पैसा है। ईश्वर, ईश्वर के बाद में माता पिता और हमारा परिवार, और उसके बाद पैसा। इसके बाद सारी मोहमाया है और मोहमाया ही पैसे से है, है ना। सोच के देखिए ज़रा। खास तौर पर अब हम बात करेंगे कि पैसे को जो रूल करती है कौन करती है? देवी लक्ष्मी, धन की देवी श्रिया, है ना। अगर वो आपके सपने में आ जाएं तो क्या हो? आइए बात करेंगे इस पर कि यदि आपको सपने में माता लक्ष्मी के दर्शन हो जाएं, देवी लक्ष्मी के, महालक्ष्मी के दर्शन हो जाएं, तो स्वप्न शास्त्र के अकॉर्डिंग इसका क्या फल है। लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना होगा कि सपना आपने किस अवस्था में देखा है, देवी लक्ष्मी क्या कर रही हैं और इत्यादि इत्यादि। आप देवी के साथ में किस अवस्था में हैं, ये बहुत कुछ निर्भर करता है। सपने के बारे में जानेंगे। देखिए स्टार्ट करते हैं हम। स्वप्न शास्त्र और हिंदू शास्त्रों के अनुसार देवी लक्ष्मी को सपने में देखना शुभ संकेत माना जाता है। सपने में देवी लक्ष्मी के दर्शन पाने का अर्थ है कि जब प्रसन्न मुद्रा में देवी आपको दर्शन दे रही हूँ तो उसका अर्थ यह है कि सफलता प्राप्त होने के योग हैं, धन लाभ होने के संकेत हैं और भविष्य में धन से जुड़ी बड़ी समस्याएं हल होंगी। सपने में देवी लक्ष्मी को उल्लू पर बैठे हुए देखने बहुत लाभदायक और फायदेमंद माना गया है। इसका अर्थ है स्वयं लक्ष्मी आपके घर विराजमान होगी। और सपने में देवी लक्ष्मी को उल्लू पर बैठे हुए देखने का एक और अर्थ है, वो है कि व्यवसाय में बेहिसाब फायदा होगा। सपने में देवी लक्ष्मी को उल्लू पर बैठे हुए देखने का अर्थ है नौकरी में बड़ा इंक्रीमेंट मिलेगा। और साथ ही साथ अब आपको एक और चीज़ बता दूं कि आपने लक्ष्मी के दर्शन नहीं किए, आपने लक्ष्मी, देवी लक्ष्मी की मूर्ति के दर्शन कर लिए, तो इसका अर्थ है कि बेरोजगारों को जल्द रोजगार मिलेगा। ध्यान रखिए इस बात का। सपने में देवी लक्ष्मी की मूर्ति देखने का एक और अर्थ है कि कारोबार में उन्नति की दिशा में आगे बढ़ना है आपको। अब बात करेंगे कि लक्ष्मी के साथ अगर गणपति भी आ जाएं तो, तो सपने में देवी लक्ष्मी को गणेश जी के साथ में देखना अत्यंत लाभदायक माना गया है, जिसका अर्थ है धन प्राप्ति में आ रही अड़चने दूर होंगी, विघ्न से छुटकारा मिलेगा। सपने में देवी लक्ष्मी की फोटो देखने का क्या अर्थ है ये भी जानते हैं। इसका अर्थ है फोटो देखने का कि जल्द ही पसंदीदा नौकरी जो है वो आपको प्राप्त हो सकती है, व्यवसाय में नुकसान हट सकता है और मुनाफा बढ़ सकता है। सपने में देवी लक्ष्मी की अगर आप पूजा कर रहे हो तो उसका क्या फल है? शास्त्र कहता है कि अगर आप देवी लक्ष्मी की पूजा कर रहे हैं सपने में तो इसका अर्थ है भविष्य में आर्थिक स्थिति का मजबूत होना कर्म से।
सपने में देवी लक्ष्मी को गुस्से में देखना, क्रोधित अवस्था में देखना कि वो आप पर गुस्सा कर रही हैं, ये अशुभ संकेत माना गया है, जिसका अर्थ है आर्थिक स्थिति का कमजोर होना। आने वाले समय में भविष्य से जुड़ी हुई स्थिति बहुत विकट हो मानी जाती है। सपने में देवी लक्ष्मी से का आप हवन कर रहे हो, खुद को हवन करते हुए देखना, इसका अर्थ है बड़ी समस्या के निवारण के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आपको, हवन करना पड़ेगा। सपने में देवी लक्ष्मी से बातें करना, इसका अर्थ जो है वो है समस्या से निकलने की आपको सहायता चाहिए और सहायता मिलेगी। सपने में देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद लेते हुए देखना कि माता लक्ष्मी आपको आशीर्वाद दे रही हैं, शुभ संकेत है, जिसका अर्थ है भविष्य में नए काम की शुरुआत होगी और जिसमें आपको सफलता मिलेगी। सपने में देवी लक्ष्मी को दूर जाते हुए देखना, आपसे दूर जा रही हैं लक्ष्मी, उनकी पीठ देख रहे हैं आप, तो यह अशुभ संकेत माना गया है, जिसका अर्थ है भविष्य में बड़ा आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये था माता लक्ष्मी को सपने में देखने का फल स्वप्न शास्त्र के अकॉर्डिंगली। ऐसे ही इंटरेस्टिंग एपिसोड्स हम आपसे लेकर मिलते रहेंगे। इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि हम सभी का आने वाला कल सुंदर, सुखद और स्वर्णिम हो। जाने से पहले आपसे निवेदन करूंगा कि ये चैनल आपका है, आप इसे चैनल Kamal Nandlal को यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर देख रहे हैं। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। कल फिर मुलाकात होगी नए विषय को लेकर। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।